यानी कि लॉकडाउन के तुरंत खुलने के बाद ये वैकेंसी निकाली जाएगी। 20 अप्रैल को RRB Chennai ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके करें तो अब इसका एग्जाम जो होगा वो। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल way to success पर। और आज इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं कुछ most important government job updates, क्योंकि फ्रेंड्स जब से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है तो काफी सारे लोग बार बार कमेंट करके पूछते रहते हैं कि जो वैकेंसी मार्च या फिर अप्रैल में आने वाली थी अब वो कब आएगी, जो एग्जाम पोस्टपोन्ड हुए थे वो कब से होना स्टार्ट होंगे, जो एग्जाम मई के मंथ में होने वाले हैं या फिर जो नई वैकेंसी मई के मंथ में आने वाली है क्या वो प्रॉपर टाइम पे आएंगी या फिर वो भी पोस्टपोन्ड हो जाएंगे, और लॉकडाउन के खुलने के बाद कब से एग्जाम होना स्टार्ट होंगे या फिर नई वैकेंसी आनी स्टार्ट होंगी। और साथ ही जो काफी सारे लोग RRB, NTPC और ग्रुप डी का एग्जाम होने का वेट कर रहे हैं तो इनके रिगार्डिंग भी रेलवे ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए इंफॉर्मेशन दे दी है कि एग्जाम का प्रोसेस क्या चला हुआ है, आखिर एग्जाम आपका कब तक होगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में टोटल 12 से 13 अपडेट है, सभी एकदम ऑफिशियली अपडेट है क्योंकि डिपार्टमेंट्स के थ्रू ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए इंफॉर्मेशन दी गई है। तो चलिए आपको वन बाय वन अपडेट देता हूं, आपकी काफी सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगी और आपको अपने क्वेश्चंस के काफी सारे आंसर भी मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स फर्स्ट अपडेट है SSC CHSL exam, SSC steno exam, SSC junior engineer exam और सभी SSC के थ्रू जो स्किल टेस्ट होने वाले थे वो सभी पोस्टपोन्डेड हो चुके थे, आप जानते हैं। अब सवाल उठता है कि ये सभी एग्जाम आपके कब होंगे। फ्रेंड्स लॉकडाउन के एक्सटेंड होने के तुरंत बाद 15 अप्रैल को SSC ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें उन्होंने बताया जो एग्जाम या फिर स्किल टेस्ट पोस्टपोन किए गए थे वो 3 मई के बाद कराए जाएंगे और इनकी जो ऑफिशियल डेट होगी एग्जाम होने की या फिर स्किल टेस्ट की वो 3 मई के बाद ही SSC के थ्रू या तो ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर या फिर SSC के थ्रू कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। तो फ्रेंड्स आप वेट करिए 3 मई तक का। तो काफी सारे लोगों का एक और डाउट आ रहा था, जो SSC stenographer का एग्जाम 5 मई से स्टार्ट होने वाला था, क्या वो पोस्टपोन्ड हो गया फिर एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। फ्रेंड्स डेफिनेटली इस नोटिफिकेशन में इंफॉर्मेशन दे दी गई है, एग्जाम आपका पोस्टपोन्ड हो चुका है। 3 मई के बाद जो नई डेट आएगी उसी के अकॉर्डिंग अब आपके सभी एग्जाम होने वाले हैं जो कि पोस्टपोन्ड हो चुके थे। तो मैं आपसे ये कहूंगा आपको थोड़ा और टाइम मिल रहा है, प्रिपरेशन के ऊपर फोकस करिए और मेहनत के साथ प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए, आपके लिए ज्यादा बेनिफिशियरी रहेगा। अपडेट नंबर सेकंड है SSC CPO sub inspector vacancy और जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर वैकेंसी। ये दोनों वैकेंसी 17 अप्रैल 2020 को आने वाली थी, लेकिन दोनों ही वैकेंसी पोस्टपोन्ड हो चुकी है, जिसके बाद काफी सारे लोग परेशान हैं कि वैकेंसी आखिर कब आएंगी। फ्रेंड्स 15 अप्रैल को जो SSC ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया था उसमें इन्होंने इन वैकेंसी के बारे में भी डिटेल दी थी कि जो नई वैकेंसी आएगी उनके एग्जाम होंगे 2020 में, वो भी फिलहाल पोस्टपोन्डेड है और उनके जो नई डेट आएगी वो 3 मई के बाद एसएससी का जो एनुअल एग्जाम कैलेंडर है वो अपडेट किया जाएगा और उसमें सभी एग्जाम की और आने वाली सभी वैकेंसीज की डेट के बारे में इन्फॉर्म किया जाएगा। तो अगर आपका टारगेट था SSC cpo exam या फिर एसएससी जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, तो मैं आपसे यही कहूंगा प्रिपरेशन में लगे रहिए, जी जान लगाकर आपका एग्जाम जरूर होगा, वैकेंसी आएगी और आप अच्छे स्कोर कर सकोगे अगर आप अभी से प्रिपरेशन में लग जाओ। अपडेट नंबर 3 है UPSC CAPF assistant commandant vacancy, यानी कि जो हर साल यूपीएससी के थ्रू हमारी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज के अंदर असिस्टेंट कमांडेंट की वैकेंसी निकलती है उससे रिलेटेड। क्योंकि फ्रेंड्स ये वैकेंसी जो आनी थी यूपीएससी के ऑफिशियल एग्जाम कैलेंडर के अकॉर्डिंग वो 22 अप्रैल 2020 को ही आनी थी, लेकिन काफी सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि ये वैकेंसी अपने प्रॉपर टाइम पे आएगी या फिर पोस्टपोन कर दी जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, जब लॉकडाउन एक्सटेंड किया गया उसके बाद 15 अप्रैल को एक प्रेस रिलीज ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया यूपीएससी के थ्रू, जिसमें उन्होंने बताया कि जो नई वैकेंसी आने वाली है या फिर एग्जाम होने वाले थे वो सभी पोस्टपोन कर दिए गए हैं 3 मई तक, और जो नई वैकेंसी की ऑफिशियल डेट आएगी या फिर एग्जाम की ऑफिशियल डेट आएगी वो 3 मई के बाद ही यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर या फिर ऑफिशियल नोटिस के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स यहां पर भी आपको 3 मई तक तो वेट करना ही पड़ेगा। और इतना ही नहीं, जितने भी एग्जाम आपके जैसे कि यूपीएससी एनडीए का पोस्टपोन हुआ था, यूपीएससी आईएएस का एग्जाम पोस्टपोन हो चुका था, आपकी यूपीएससी मेडिकल सर्विसेज वैकेंसी आनी थी वो भी पोस्टपोन हो चुकी थी, आपकी UPSC all India engineering services का जो एग्जाम होता था उसकी वैकेंसी आने वाली थी वो भी आपकी पोस्टपोन हो चुकी है। तो ये वैकेंसी के बारे में भी डिटेल दिया कि ये सभी वैकेंसीज या फिर जो एग्जाम है वो 3 मई के बाद ही ऑफिशियल डेट जारी की जाएगी यूपीएससी के थ्रू और उसके बाद ही ये सभी चीजें कंडक्ट कराई जाएंगी। तो फ्रेंड्स वेट करिए, प्रिपरेशन अपनी जारी रखिए। अपडेट नंबर 4 है UPSSSC lekhpal, जिसके अंदर 5200 वैकेंसी अनाउंस हो चुके हैं। उसके ऊपर आपको एक प्रॉपर डिटेल वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूं। फ्रेंड्स 19 अप्रैल के हिंदुस्तान न्यूज़पेपर के थ्रू ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है कि UPSSSC के थ्रू लेखपाल की वैकेंसी निकाली जाएगी 5200 आफ्टर the lockdown, यानी कि लॉकडाउन के तुरंत खुलने के बाद ये वैकेंसी निकाली जाएगी। 18 to 40 year age limit होनी चाहिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन 12 पास मांगा गया है। आपको प्रॉपर वीडियो दे चुका हूं, आप ये वीडियो देख लेना कंप्लीट इंफॉर्मेशन के लिए। तो आपके लिए वैकेंसी जबरदस्त आ रही है, प्रिपरेशन में लग जाइए, ऑल इंडिया की ये वैकेंसी रहने वाली है। फ्रेंड्स अपडेट नंबर 5 है CISF head constable ministerial exam 2019, जिसका एग्जाम पहले 26 अप्रैल 2020 से होना था। अब काफी सारे लोग बार बार कमेंट करके पूछ रहे हैं कि क्या ये एग्जाम भी पोस्टपोन्ड होगा। देखिए फ्रेंड्स, एग्जाम डेफिनेटली पोस्टपोन्ड हो चुका है। मेरे सोर्सेज के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो अब इसका एग्जाम जो होगा वो 12 जुलाई 2020 से होगा। मैं ये सोच रहा था कि केवल मुझे ही पता है, क्योंकि मेरे सोर्सेज के अकॉर्डिंग मुझे पता था कि एग्जाम पोस्टपोन्ड हो चुका है, मैंने आपको अभी इन्फॉर्म नहीं किया था।
फिर भी पता नहीं काफ़ी सारे लोगों को कैसे पता चल गया, वो बार बार कमेंट करके बोल रहे थे कि एग्जाम जुलाई में होगा, जुलाई में होगा। मुझे नहीं पता कि आपको कैसे पता चल गया, लेकिन फ्रेंड्स ये इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सही है कि ये एग्जाम अब जुलाई में होगा, 12 जुलाई 2020 से होगा और डिफरेंट डिफरेंट फेज के अंदर ही होगा। तो आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखिए और भी ज़बरदस्त वाली प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि लगभग आपको 2 मंथ्स और ज़्यादा यहाँ पर मिल रहे हैं। सिक्स्थ अपडेट आता है यूपी पुलिस सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी की तरफ से। आप जानते होंगे काफी टाइम पहले ये वैकेंसी अनाउंस हो चुकी थी कि यूपी पुलिस के अंदर टोटल 5623 पोस्ट के ऊपर वैकेंसी निकाली जाएंगी। ये वैकेंसी मार्च और अप्रैल के लिए अनाउंस हुई थी, लेकिन इस सिचुएशन के चलते वैकेंसी अभी तक नहीं आई। तो काफी सारे कैंडिडेट यही पूछ रहे कि वैकेंसी आखिर कब तक आएगी। तो फ्रेंड्स डेफिनेटली ये तो आप सब लोग जानते होंगे कि इस सिचुएशन में वैकेंसी तो डेफिनेटली नहीं निकाली जाएगी, तो ऑब्वियसली लॉकडाउन खुलने के बाद ही वैकेंसी निकाली जाएगी। तो आपको 3 मई तक तो वेट करना पड़ेगा, क्योंकि वैकेंसी काफी टाइम पहले अनाउंस हो चुकी थी और वैकेंसी आपकी जरूर आएगी। तो लॉकडाउन खुलने के बाद इस वैकेंसी का प्रोसेस भी चल जाएगा। अभी तक कोई भी ऑफिशियली अपडेट नहीं आया, जब भी आएगा आपके लिए प्रॉपर वीडियो लेकर आ जाऊंगा। तो 3 मई तक वेट करिए और अपनी प्रिपरेशन जबरदस्त वाली जारी रखिए। अपडेट नंबर सेकंड है SSC MTS vacancy 2020। Friends ये वैकेंसी 2 जून 2020 को आने वाली है। अब काफी सारे लोगों के डाउट ये आ रहे हैं कि ये वैकेंसी अपने प्रॉपर टाइम पर निकाली जाएगी या फिर ये भी वैकेंसी पोस्टपोन हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, अब तक एसएससी के एनुअल एग्जाम कैलेंडर के मुताबिक ये वैकेंसी 2 जून को ही आने वाली है और स्पेशली एसएससी ने किसी भी नोटिस में इस वैकेंसी के बारे में कोई भी डिटेल नहीं दी है कि एसएससी एमटीएस की वैकेंसी पोस्टपोन की जाएगी। वैसे भी लॉकडाउन 3 मई तक खुल रहा है इंडियन गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग, अगर एक्सटेंड नहीं हुआ और जो वैकेंसी आएगी 2 जून को आएगी, तो हो सकता है इस सिचुएशन का इफेक्ट इस वैकेंसी के ऊपर ना पड़े, क्योंकि लगभग एक महीना रहेगा इस वैकेंसी के पास। तो मेरे हिसाब से तो वैकेंसी के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि काफी टाइम है, उस टाइम तक सिचुएशन कंट्रोल में आ ही जाएगी। क्योंकि स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से भी इंफॉर्मेशन आई है कि पहले के मुताबिक अब 40% केसेस आने कम हो गए हैं, तो ये एक अच्छी खबर है। तो इसी हिसाब से मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि वैकेंसी आपकी प्रॉपर टाइम के साथ आ जाएगी। और वैसे भी 3 मई के बाद तो एसएससी अपना एनुअल एग्जाम कैलेंडर अपडेट कर ही रहा है, उसमें प्रॉपर डिटेल से पता चल जाएगा कि वैकेंसी का टाइम बढ़ा या फिर प्रॉपर टाइम के साथ वैकेंसी आने वाली है। फाइनली आता है अपडेट नंबर 8 जो कि है RRB एनटीपीसी एग्जाम से रिलेटेड। फ्रेंड्स 20 अप्रैल को आरआरबी चेन्नई ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके इंफॉर्मेशन दी है कि जो अप्रैल में एग्जाम कंडक्ट कराने वाली एजेंसी के सिलेक्शन के लिए कॉन्फ्रेंस होनी थी, जिसकी डेट ऑफिशियली काफी पहले अनाउंस कर दी गई थी, अब वो कॉन्फ्रेंस पोस्टपोन कर दी गई है, इस नोटिस में इंफॉर्मेशन दी है। अब जो कॉन्फ्रेंस होगी उसकी नई डेट आएगी वो 3 मई के बाद, यानी कि लॉकडाउन खुलने के बाद ही आएगी और उसी के बाद प्रॉपर जो प्रोसीजर है चलाया जाएगा एग्जाम कंडक्ट कराने वाली एजेंसी के सिलेक्शन के लिए, और उसी के बाद आपका एग्जाम होगा।
साथ ही हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में भी एक डिटेल दी गई है कि फिलहाल ये जो प्रोसेस है वो रोक दिया गया है और लॉकडाउन के खुलने के बाद प्रोसेस कंप्लीट किया जाएगा, इनकी प्रोसेस कंटिन्यू किया जाएगा और उसी के बाद एग्जाम होगा। तो फ्रेंड्स मेरे अकॉर्डिंग अगर बात करें कि एग्जाम आपका कब तक होगा, अगर प्रोसेस ऐसा चलता रहा तो एग्जाम आपका लगभग जुलाई तक होगा, यानी कि एग्जाम होना जुलाई से स्टार्ट हो सकता है। अगर प्रोसेस आपका मई में स्टार्ट होता है, टेंडर का, कंपनी को टेंडर देने का, एग्जाम कंडक्ट कराने का, उसके बाद आपका जून तक टाइम लगेगा सभी प्रोसेस करने का, तो जुलाई तक तो टाइम लग ही जाएगा। तो आपसे फिर से कहूंगा केवल आपका फोकस प्रिपरेशन के ऊपर रहना चाहिए। ये जो प्रोसेस चल रहा है उसको चलने दीजिए। इतनी बड़ी वैकेंसी है, फिलहाल इंडिया के अंदर सबसे बड़ी वैकेंसी एनटीपीसी की है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कैंडिडेट ने इस वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई किया हुआ है। तो आप वेट करिए, प्रिपरेशन के ऊपर अपना पूरा पूरा फोकस रखिए। जल्द ही कंप्लीट स्ट्रेटजिक वीडियो लेकर आने वाला हूं RRB एनटीपीसी एग्जाम से रिलेटेड, क्योंकि अब ज्यादा टाइम नहीं है एग्जाम होने का। और फ्रेंड्स बाहर RRB एनटीपीसी की वैकेंसी को लेकर कुछ ऐसी अफवाहें उड़ रही हैं कि वैकेंसी डिक्रीज की जाएंगी या फिर रेलवे के अंदर काफी टाइम तक कोई वैकेंसी नहीं आएंगी। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने भी कोई ऐसी न्यूज़ सुनी है ये बिल्कुल फेक है। ऐसा कुछ भी अपडेट रेलवे की तरफ से नहीं दिया गया कि वैकेंसी डिक्रीज की जाएंगी या फिर वैकेंसी नहीं आएगी। अभी ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी वैकेंसी डिक्रीज नहीं की जाएंगी, क्योंकि इतने ज्यादा कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई किया तो वैकेंसी बिल्कुल भी आपकी डिक्रीज नहीं की जाएंगी और ना ही ऐसा कुछ है कि वैकेंसी रेलवे के अंदर अब नहीं आएंगी। वैकेंसी आपकी प्रॉपर चलती रहेंगी, वो सब कुछ रेलवे के ऊपर डिपेंड करता है। तो आप इस चीज को लेकर बिल्कुल बेफिक्र रहिए और ऐसी अफवाहों के ऊपर विश्वास बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अपडेट नंबर 10 है DRDO mts exam को लेकर। फ्रेंड्स बहुत सारे लोग बार बार कमेंट करके पूछ रहे हैं कि DRDO mts का एग्जाम कब होगा, ये एग्जाम कहीं कैंसिल तो नहीं हो गया। फ्रेंड्स देखिए, कोई भी गवर्नमेंट जॉब एग्जाम कैंसिल बिल्कुल भी नहीं होगा, इस चीज को लेकर आप निश्चिंत रखिए। और अगर पीछे का रिकॉर्ड देखें, DRDO के अंदर जितने भी एग्जाम हुए हैं, चाहे वो टेक्निकल कैटेगरी का हो या फिर वो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का हो, फॉर्म के बाद एग्जाम जल्दी हो जाते हैं। हाँ, रिजल्ट आने में थोड़ा लेट हो जाता है। तो फ्रेंड्स एग्जाम आपका जल्दी ही हो जाता अगर ये प्रॉब्लम ना आती, ये कोरोना वायरस वाली सिचुएशन ना आती, लॉकडाउन ना होता। तो मैं आपसे यही कहूंगा, चिंता बिल्कुल भी मत करिए। लॉकडाउन के खुलने के बाद सबसे पहले आपका DRDO mts का ही एग्जाम होगा। तो बस आपको सभी को 3 मई तक तो वेट करना ही पड़ेगा। तब उसी के बाद डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के थ्रू ऑफिशियल नोटिस आने शुरू हो जाएंगे, उनकी ऑफिशियल डेट एग्जाम के आने शुरू हो जाएंगे, Admit card आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो अब आप केवल वेट करिए और अपनी स्टडी के ऊपर फोकस करिए। अपडेट नंबर 11 है, जो यूपी के अंदर इंडियन पोस्ट के थ्रू जीडीएस की टोटल 3951 वैकेंसी निकली थी, उसके फॉर्म की लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है 7 मई 2020 को। तो अगर आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए थे तो अब आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं 7 मई 2020 को। तो ये एक अच्छी खबर है।
फाइनली आता है अपडेट नंबर 12, जो कि आज का लास्ट अपडेट है, वो है SBI PO की वैकेंसी से रिलेटेड। फ्रेंड्स, जब से मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों को ये बताया कि मेरा टारगेट SBI PO के एग्जाम को क्रैक करना है और मैंने इसके लिए जबरदस्त वाली प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर दिया है, उसके बाद से काफ़ी सारे लोग इस वैकेंसी को लेकर इंटरेस्टेड हो गए हैं और वो बार बार कमेंट करके पूछ रहे कि आखिर SBI PO की वैकेंसी कब आएगी। तो फ्रेंड्स, जो बेसिकली हर बार SBI PO की वैकेंसी आती है वो अराउंड जून, जुलाई, अगस्त तक आती है। तो इस बार भी डेफिनेटली वैकेंसी आपकी जून, जुलाई या फिर अगस्त तक आ जाएगी। तो आप वेट करिए, प्रिपरेशन के ऊपर फोकस करिए। आपको भी पता है SBI PO का एग्जाम क्रैक करना इतना आसान नहीं है, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो पहले प्री एग्जाम को टारगेट करके पूरी जबरदस्त वाली प्रिपरेशन करिए, एग्जाम के ऊपर फोकस करिए, सब्जेक्ट वाइज पढ़िए, टॉपिक वाइज पढ़िए। साथ ही आपके साथ स्ट्रेटजी भी शेयर करूंगा, वेट करिए नेक्स्ट वीडियो का। तो फ्रेंड्स, यही था आज के टोटल 12 अपडेट, जो कि एकदम ऑफिशियल है। जितनी भी इंफॉर्मेशन सभी ऑफिशियल है, जितने भी सभी ऑफिशियल नोटिस हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहां से डाउनलोड करके कंफर्म भी कर सकते हो कि किस एग्जाम की डेट कब पोस्टपोन्ड हुई है और कब तक आ सकती है। डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के थ्रू अनाउंस किए गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में तो इतना ही था। अगर आपको थोड़ी बहुत हेल्प मिली हो या फिर आपको थोड़ी बहुत वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर ही देना, मतलब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपने यहाँ तक देख लिया है। कोई डाउट रह गया तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस हमेशा लाता हूं। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, फेसबुक, व्हाट्सएप और भी जो जगह है वहां पर भी शेयर करना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।